एक छोटी सी ट्रिक Microsoft Excel में यहां पर दिख सकते हैं यह Columns है और इन Columns को selection में ले लिया है मैंने अब हम चाहते हैं कि इन Columns की जो width है वो एकदम से बराबर में set हो जाए तो आपको कहा जाना है सीरा चले जाना है format टैप पर और यहां से आप आ जाईए और यहां आटो फिट नहीं करना वलकि खुद फिट करना है तो यहां से आपको क्या करना है simply यहां पर column width पर जाना है और यहां पर कोई width आप दे दीजे यहां पर मैं कर देता हूँ 8.43 यह by default width होती है तो इसी को मैं दे देता हूँ और enterprise कर देता हूँ तो आप देखेंगे कि सारा एक size में आ चुका है